नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो जो होने वाली है ये एक 24 इंच की LED टीवी है, इस पे होने वाली है। तो आइए मैं इसमें आपको प्रॉब्लम क्या है इसको दिखा देता हूँ। सेट मेरा ऑन है और इसको मैं स्टैंड बाय रिलीज़ करता हूँ, जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। Picture भी आ रही है और वो भी क्लियर आ रही है। ब्लू बैक यहाँ पे भी आपको एकदम क्लियर दिख रहा है, लेकिन प्रॉब्लम इसमें क्या है आइए जानते हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं या पहली बार विजिट करा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो आइए दोस्तों आपको दिखा देते हैं। जब हम इसमें ऑडियो वीडियो लीड कनेक्ट करते हैं तो Picture कुछ इस तरीके की आती है। इस पर सफ़ेद सफ़ेद लाइनें बनती हैं, डॉट डॉट के निशान बनते हैं और काफ़ी रिफ्लेक्शन टाइप का इसमें फ्लक्चुएशन होता रहता है स्क्रीन पे। इस तरीके की Picture आती है। तो इसके कुछ महत्वपूर्ण टेस्ट पॉइंट है, मैं आपको आगे वीडियो में बताता हूँ। अगर ऐसी प्रॉब्लम आप भी फेस कर रहे हैं तो आसानी से इसको आप रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, आप अगर टेक्नीशियन हैं तभी यह इस्तेमाल करें, अन्यथा ये शॉक लगने का भी इसमें डर होता है। काफ़ी भाई लोग हमारे कमेंट करते हैं मैं कैसे करूं, क्या करूं। तो भाई लोग आपसे प्लीज़ निवेदन है, अगर आप थोड़ा बहुत नॉलेज रखते हैं तभी आप यहाँ पे देखें। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे आपको एक कैपेसिटर लगा मिल जाता है मेन लाइन में, और इसको हम चेक करते हैं। तो यहाँ पे मैं हाथ लगा के देख रहा हूँ दोस्तों, ये फूला हुआ नहीं है। और एक दोस्तों यहाँ पे आपको कैपेसिटर मिल जाता है, आउटपुट में लगा है, ये भी फूला हुआ नहीं दिख रहा है। और उसके बाद दोस्तों ये यहाँ पे एक कैपेसिटर और लगा है, ये भी फूला हुआ नहीं है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे कैपेसिटर चेक कर लेने होते हैं। दूसरी बात जो होती है दोस्तों, यहाँ पे मेन लाइन से जो इंडक्टर कॉयल आती है, ये कॉयल भी आपको चेक कर लेनी होती है। कॉयल भी हीट हो जाती है तब भी ऐसी समस्या दिखाई देती है। तो इसके बाद हमें दोस्तों ये सब सारी चीज़ें चेक करके हमें वोल्टेज भी चेक कर लेनी होती है कि वोल्टेज हमारा कोई कम ज़्यादा तो नहीं हो रहा है, फ्लक्चुएट तो नहीं हो रहा है। इससे हमें फॉल्ट ढूंढने में और आसानी हो जाती है। तो आइए मैं आपको वोल्टेज चेक करके पहले दिखा देता हूँ और फिर उसके बाद आगे हम लोग पार्ट्स भी चेंज करके देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैं 12 वोल्ट की सप्लाई चेक कर रहा हूँ और ये सप्लाई दोस्तों यहाँ पे हमें 12 वोल्ट पूरी मिल रही है। उसके बाद आइए मैं यहाँ पे एक कॉयल लगी होती है, 1.2 वोल्ट की सप्लाई है, तो ये भी यहाँ पे हमें मिल रही है पूरी। और इसके बाद एक कॉयल यहाँ पे लगी हुई है, ये भी आपको सप्लाई 5 वोल्ट की यहाँ पे पूरी मिल रही है। तो दोस्तों ये सारी सप्लाइयाँ मैंने टेस्ट करा और ये मुझे परफेक्ट आई, इसमें कोई फ्लक्चुएशन नहीं है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे टेस्ट कर लेनी होती हैं।
इसके बाद हमें दोस्तों पैनल पे भी सप्लाई जाती है बारह वोल्ट की, पाँच वोल्ट की, वो तो अलग अलग कंडीशन पे अलग अलग पैनल पे होती है। तो ये भी टेस्ट करा मैंने, ये भी यहाँ पे ओके है। इसके बाद दोस्तों हम क्या करते हैं, अब पीसीबी को मैंने ओपन करा है और आइए इसको ध्यान से देखते हैं। तो यहाँ पे देखो आगे की जगह यहाँ पे पीछे जो कैपेसिटर लगा है, कैपेसिटर पे हमें थोड़ी सी लिक्विड इनकी पिनों पे दिखाई दे रही है, डस्ट भी लगी है, कुछ लीकेज टाइप का दिखाई दे रहा है, लेकिन ये देखने में एकदम ओके दिख रहा है। तो सबसे पहले हम इसको चेंज करेंगे, उसके बाद ये बगल की जो कॉयल लगी है इसको भी चेंज करेंगे, क्योंकि ये भी थोड़ा हीटअप दिख दे रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों इस कैपेटिस कैपेसिटर को हम लोग चेक करते हैं। तो आइए मैं इसको निकाल के आपको ये देख लीजिए, यहाँ पे हल्की सी डस्ट आपको एक पिन पे दिखाई दे रही है और ये लीकेज है कैपेसिटर, ऐसा दिख रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों ये कैपेसिटर 450 वोल्ट का है, छप्पन यूएफ का। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं कैपेसिटर हमें इस तरीके से माउंट कर देना है और ये कॉयल चेक करनी है। तो दोस्तों मैंने यहाँ कैपेसिटर निकाल के लगा दिया है। मैं किसी कारणवश आपको सोल्डर वगैरह करते नहीं दिखा पा रहा हूँ क्योंकि वीडियो बनाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। और उसके बाद मैं ये कॉयल भी थोड़ा हीटअप दिख रहा है, देखिए यहाँ पे आ, येलो से थोड़ा रेड हो गया है हीट करके। तो ये कॉयल दोस्तों यहाँ पे मैंने आ, दूसरे पीसीबी से निकाल के इंस्टॉल कर दिया है क्योंकि अवेलेबल नहीं है। अगर आप नई कॉयल रखते हैं तो आप नई भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे दो पार्ट्स मैंने चेंज कर दिए हैं। उसके बाद ये दो पार्ट्स चेंज करने के बाद दोस्तों हमारा अगर सेट नहीं सही होता है तो आगे का भी कैपेसिटर हम लोग निकाल के चेक करेंगे। तो आइए अब हम इसको सेट को एक बार ऑन करके देख लेते हैं क्योंकि ये हमें यहाँ पे डाउटफुल दिख रहा था। तो दोस्तों जैसा कि देख पा रहे हैं आपका सेट ओके हो गया है, Picture एकदम क्लियर है, कोई भी लाइन नहीं है, हंड्रेड परसेंट सेट हमारा ओके हो चुका है। तो इस तरीके की अगर प्रॉब्लम आप भी फेस करते हैं तो सबसे पहले आप जो लाइन इनपुट होती है वहाँ पे कॉयल लगी है उसको चेक करें, मेन फिल्टर कैपेसिटर चेक करें, उसके बाद आगे के जो कैपेसिटर लगे होते हैं फिल्टर के वो भी चेक करें, आपकी समस्या हंड्रेड परसेंट दूर हो जाएगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और एक लाइक तो ज़रूर बनता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल पे बने रहने के लिए। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं।